अगर आपके पास किसी भी साइज करें कितने भी वाड़ करें उसका केविनेट कितने मेजरमेंट पर हम बना सकते हैं यह टॉपिक काफी इजियर पर काफी हाड वी क्यों को पता नहीं है किसी स्पिकर के लिए कितने अगर पता नहीं है तो मैं आपको मेजरमेंट करने के लिए मैं बता दरूँ यहां पर मैं स्टेल ले रहा हूं इंची पर आपको थोड़ा प्रोब्लम होगा तो मैं आपको चेक करके दिखाने वाला हूं यहां पर लगबग 20 सेंटी मिटर यानि कि कितना है यहां पर देखो यह वाली डोट है अभी से हम काउंट करते हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ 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 इंची का हमारे यह इस पीकर है आप सबसे में इसे कट करना पड़ता है तो करने वाला पार्ट हमारा कितना इंची का यह कितना सेंटी मिटर का है वह मैं आपको यहां पर बताता हूं तो यह जो आपको साइड पर जो और दिख रहा है यह वाला पोईंट जिसे प्रेस होता है यह आप साथ इंची और तीन कुछ है तो यहां पर कुछ ऐसा इसका जो बाहर का जो सेंटीमेटर है या इंची है वह हमें मेजर्मेंट करना होता है अब बात करेंगे कोईल की तो कोईल की साब साब कुछ ज्यादा डिफरेंज नहीं लेना है शोटकर ट्रिक मैं बताऊंगा तो मैं दिखाता हूं यहां पर एक टू-3.30 tür aliens इंची का मैंने हमारा यहाँ पर देखनी को मिलता है जो की काफी ज्यादभा पावर्फूल पन्स का अब चलो अब मैं आप सबसे पहले समझते हो तो यहाँ पर मैं यहाँ पर कुछ कट मैंने लगा लिए और यह आप को अभी बताएंगा कि कितने की कर लगाया कितने यूज किया है तो यह है हमारा प्लाइबूर्ट का प्रीस और यह प्लाइबूर्ड का जो कीस हाँ आपको मेजर मेंट करके साथ दिखाऊंगा इसे आपको कोई प्रोब्लम नहीं हो गजिए हो तो यहां पर मेजर मेंट दिखा रहों लगबड दिखा तो चार एमम पांच स्बसक्राइब करें ऑर पांच में प्लाएबूड पर यह आप आठ इंशी को यूज़ कर सकते हो तो आपको निए पहले पताया होगा देखो यह हमारा speaker है ठीक है clear है अब speaker को सबसे पहले करते हैं इधर से down आप down करने के बाद आप देखो यह जो आपको cover दिख रहा है यह screw वाला पाट छोड़ करके यह जो पुरा cover दिख रहा है अब आप बोलोगे भाई यह तो हमारा direct इस पर आप कितने बड़े speaker को बना रहे हो जैसे कि अगर आप कोई भी speaker को बना रहे हो तो उसकी जो हाइट होगी वह maximum speaker से तीन इंची बाहर होना चाहिए यानि कि यह जो हमारा speaker है यह हमारा 8 इंची का है तो 8 इंची में से समझ लो कि आपको कम से कम 3 इंची बाहर रखना निकलना निकलना होगा चार तरफ यह लेफ प्रैट और बोटम और टॉप का यह आपको clear होना चाहिए और जब निकलना पड़ेगा यह जो आपकी कम से कम 13 की होनी जो इन्ची इस पर भी बढ़ा दो इससे यहां को इतना बड़ा सबसे नीचे में रखता हुआ है यह जो साइज है यह आपको दो तरह से स्पीकर को बना सकते हो फर्स्ट तो आपको एक स्क्वाइर से का बना सकते हो और दूसरा आगे से पीछे में चोटा सा स्काइर होना चाहिए एक समय लोग बड़ां पीछे के साइड पर आपको छोटा दिखता है तो यह पर यहां पर यह एक को की होलदा होने वाला करने होगा襯ा अब यहां पर मैंने कुछ मॉर्किंग में कर लिया है और यह के हिसाब एंकार करना है मार्किने यहां से थोड़ा-थोड़ा दिखा हो सबस्क्राइब लगबग 10-6 सेंटीमिटर के सब्सक्राइब काम 18 सेंटीमेटर है यहां पर तिछाता हूँ यह मैंने यहां पर लगाया यह में आपको यहां थोड़ा और धेक से नहीं है इसकितना चोड़ा है वो मैं आपको दिखा जो इहां पर लगवक समय दो दो तो दो इन्ची मैंने यहां पर जोड़ा है और यही हमारा इंपोर्टेंट होता है हमारे स्पीकर का जो बेस होता है वह फ्रो करने में तो यह आप लोग दियान से देखना और वीडियो कैसी लग रही है मुझे कॉमेंट सेशन पर बताना और यह आपको अलगर पार्ट भी देखने हो मिल जाएगा करते हो तो आपको पत से बनाते है पर साउंड क्वैलिटी देखा जाए तो दोनों में लग भाग सेम ही आता है बस प्लाई यह होता है पानी पढ़ने पार यह खराब होता है और एंब्डिया पुड़ा कम खराब होता है तो कोई टेंसर नहीं है मैं आपको इसी में बता रहा हूं और देखो एक पारफेक्ट है वहां से लेकर कि यहां तक यह Aíज यहां तक पैट जाएगा फैक्स यहां पर मार्किंट को पहरे से लगाया हुआ था अब यह वाले बाखी जो पूरी पलाई है मैं आपको टोटल साई नहीं दिखाया है कि कितना मैंने इसका चोडाई रखा वह है तो देख में बहने बार बार बता दो दरहाओं यहाहां से आ चुका यहां थासे संटीमीटर है यहां पर पर यहां हो थोड़ा समिजर्मेंट कर लेते हल्कर सा तो लगबग्यां पर साभें तीन यहां निकि लगबग्य यहां ग्यां पर meant मैंने यहां पर इसे प्लाइबुड को अस्क्वाइर में कट किया है यह किलियर हो चुका है अब इसका जो साइड जो कोर्नर रहेगा लेफ राइट और टॉप और बोटम का जो रहेगा उपर निचे दाएं बायां का उसका साइज में आपको बता ज़ता हूं और यहां से भी लगबग देखा जो सेमी है मतलब तैक्रीस के समलब कुछ है और इसका जो चोड़ाई है वह यहां पर लगबग देखो 30 सेंटीमेटर यानि कि 12 इंची का हमारा यह फिक्स बैट चुका है 12 इंची का हमारा एक दो तीन और यह चार चार जो प्लाइबूड हमा यह ट्विटर हमारा 200 वार्ट का है एक 200 वार्ट है दूसरा भी 200 वार्ट है वैसे 400 वार्ट का यह हो गया और लगबग 50-60 वार्ट का हमारा यह स्पीकर बनने वाला है अगर आप इस वीडियो पर कॉमेंट कर देखा तो आप आप नीचे कोमेंट करना मैं उस पर भी जल्द दो रिकते के मारक कर लिए जो मुझे अच्छी तरह से कट करना पढ़ए तो चलो अब सबसे पहले इसंहां से करते हैं यहां पर अगये का म सीखतें सबस्कुन लोग यहां पर देखो इससे मैंने कट कर लिया और कटिंग भी देखो मैंने काफी अच्छ हुआ यहा थोड़ पाट है वह उस वाले को भी हमें लगाना पड़ेगा अगर इस जगे पर देखो कहां पर गया पेनल हमारा अच्छा है यह वाला पेनल देखो अगर आप यहां पर ध्यान से देखो तो आपको इस जगे पर नंबर फोर देखने को मिल जाएगा और इस वाले पॉइंट पर यहां पर मैंने डोट एक लगा दिया यहां पर देख से पहले पेनल लबर टू लगता है पेनल लंबर वन इससे पहले लगता है आप लोग इतना ध्यान रखना यह जो पेनल है अब इसके अंदर पर होने वाला है तो इसे चिपकाने के लिए यूज करने वाला हूं मार्केट से तुरंत लेकर कहा हूं यह मुझे शाट मिला है और इससे हमें चिपकाना होगा और बाद में इस पर केल कि साहता से इसे प्रोपर टाइट कर दो कि यह प्रोफेस्टन बनने वाला है तो थोड़ी टाप वीडियो काफी लोंग बनेगा तो आप लोगा एडजेश्मेंट कर लेना वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चला सब्सक्राइब बना लिए कर लेसे प्रोबivan झाल लेकी लेडियो कार लोगार में प्राइब लोग, पैसमानो आपा, अपा. झाल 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 प्रोट जिससे अपड़वार जिखते हैं लेकिन इस पर एक प्रोब्लम हमें देखने हो मिलता है क्या है मैं शुरू में बतलता हूँ आप लोग को चोईस करना इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप ट्वीटर लगा रहे हो तो ट्वीटर के हिसाब से आपको क्लास डी वाले एंप्लिफायर बिल्कुल भी यूज नहीं करने जिसे मोडियोल वाले जो होते हों सभी को बिल्कुल भी यूज नहीं करना है इससे यह होगा कि ट्वीटर तो चलेगा नहीं और लोड काफी ज़्यादा पढ़नी को यसी खराब हो जाएगा और इस फिकर की ब पर यहां पर पूछ यह करेंगे ड़ेटर आप पर कुछ चीशतरिगे से लगा देंगे यह लग दया और स्पीकर के पॉइंटे से आप देख लो आभी आपको कनेक्सिं भी बताउंगा तो इस कि यहां पर पुच चिशतरिगे से लगाना है अब इसकी जो उसक्रू है उसस तो यह हमें से टायट करना पड़ेगा तो यह पड़ाफट कर लता हूं आप हम करेंगे इसकी वायरिंग करना काफी है यह सा मैं आपको बताऊंगा आप सेम करना यह कंप्लीट हो जाएगा तो यहां पर जूं कर ले रहा हूं जिसे आपको ट्विटर रहे हैं आप जब भी करनेक्शन करो तो एक बार ध्यान रखना पोजिटिव अलग होना चाहिए और नेगटिव अलग होना चाहिए यानि जब भी आप एंप्लिफायर से कनेट करें यह पावर सफ्लाय जब दोगे तो जो इसके टर्मिशन होगे वह पोजिटिव को देखते हुए लगाना नेगटिव को देखते हुए लगाना वरना ट्विटर खाप हो जाते हैं बहुत ही जल्दी अब काफी लोग बोलते से वाइ आप ट्वीटर पर एक क्या पर यूज़ करो तो यह वाला ट्वीटर मेरा क्या पर पहले से लगा हुए तो मैं यहां पर डबल नहीं लगाने वाला हूं अब दोनों ट्विटर के जो वायर है इन दोनों वायर को हमें आप अपर समय करना होगा यह नेगिटिव को के साथ और पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ द्यासा में कर रहा हूं आप लोग सेम कनेक्शन करना देखो यह हो गया अब यहां पर करेंगे सोल्डर लेकिन उससे पहले हमें एक वायर की जर्थ पढ़ने वाली है और यह वायर इंपोर्टेंट है अभी आपको पता चले यहां पर कट कर देंगे आप देखो यहां पाँ वायर एक तो नेगेटिव दूसरा पोजिटिव और यह तीसरा भी पोजिटिव अब यह क्यों है वह मैं आपको पता था हूं मुझे यहां पर एक छोड़ा सा काम और बताना तो जो मैंने बताना मैं भूल गया हूं देखो यहां पर हमें एक्स्ट्रा वायर लेने जो कि मोटी वाली वायर होगी और इस वायर को सबसे पेले तो इस पीकर पर लगाना पड़ेगा तो यहां पर मैंने छोटा सा होल के यहां पर इसे थोड़ा सा चूटा कर देंगे हल्का यह देखो और इसके बाद हमारे जो normal वाए था उसकतर हमें इस पर लगाना है और इसके बाद हम इसे कर देगे यह देखो सेम इसी तरहिकर से connection करना है अब यहां पर जो हमने एक्सट्रा वायर जो लगा या था यहां पर इस वाले पॉइंट पर यह जो आप देख लिए हूँ इस वाले पउइंट पर इन दोनों को भी हमें आपस में सौर्ट करना तो यहां पर कर लिए वसके यहां पर कर देंगा करना अब को यहां पर मत करना सकते हैं अब यह हो गया आप यहां पर देखो तो अब लास्ट करने के बाद इसका यह वाला वायर है, यह वालवायर को हमें आपर स्पीकर नहीं चलने वाल है यह क्यों वह मैं आपको बताता हूं यहां पर देखो एक तो मैंने ट्वीटर को यहां पर नेगिटिव के साथ कर दिया और पॉजिटीव वाले पीन को मैंने एक्स्ट्रा वायर के साथ कर दिया अब जो यह हमारे दो इस तरी के वायर है बचे हु सेम हमारा जो यह स्वीच यह सूइच हमारा यहां पर लग जाएगा जीस्ते जब चाहें तो ट्वीटर को ओप भी कर सकते हैं विच्टूइटर का यहां पर काप करो यह आप फॉमेड बनाए हो यह फर्स्ट टाइम ऐसा को एक जुगाड मेंने लगाया है जो आपको बता न चाहिए तो यहां पर स्वीच को कनेट करते हैं केविनेट को पेक करते हैं और फिर से टेस्ट करके आपको दिखा दोते हैं अब आप देख सकते हों कि हमारा जो स्पीकर है वह बन करके पूरिता से कंप्लेट हो चुका है अब मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाने वाला हूं तो मैं आपको दिखा हूंगा तो हमारा कुम सा है यहाँ पर देखो यह हमारा एक बिजिटल वीडियो प्लेयर और इस पर मैंने यहां पर यहां पर इलेक्ट्रिक बोड को यहीं पर पास में रखाऊं ताथ हमारा जो स्पीकर है यह भी है यह 30 प्लस 30 वाटेश पर यह उपरेट होता है इससे तो ट्वीटर नहीं चले का मैंने आपको शुरू में बताया है तो जस्ट इसे पोजिटिव और नेगिटिव को इस पर हमें इस आपको यह भी दिखता रहे और साथ है साथ मैं भी इसे ओपरेट भी करके दिखाऊंगा अब इसे चालू करने के लिए पावर सप्लाइम लेंगे तुवेल वर्ट तुरू दो एमपेर का ठीक है अभी से यहां पर प्लग इन कर देते हैं इसके साथ यह मैंने प्लग इ से पहले मैं मैं नीची चला जाता हूं gyerm시 अ ऑ याप आपको यहां पर क्लियर से दीक रहा है हमारे जो आपके आपको से ष्क तो सेटिंग और यहां पर बुलू सुट णसुन का सेटिंग अन्य'll शुका है अभी यहां पर क्या करते हैं इसे मोबाओल केसाथ उते करते हैं Micha करेंट हो चुका है आपको मैं दिखा हो यहां पर यह देखुम अभी मैं पूश्क अभी मैं पूश्का सांड ट्वाइस्टिंग जो है वह में दिखा रहा हूं भी किलियर करके चलो यह एक मुझेग निकल चुका है इसका जो प्रेस है वो सुनना भी भाई हो अभी आप यहा कि एसाया प्रूद आप मुझा है जुद रीजिए जोग्वार्स बेंदो जोगी अब देखो आइस यहां पर साउंड क्वाइटिक वह एक नंबर है साउंड क्वाइटिक काफी अच्छी है जो कि मैं कलास D के एंपली फायर से से यूज कर रहा हूं देखो ट्रेवल भी काम नहीं करेगा मैं स्वीच को यहां से ओन भी कर दू तो अभी आप लोग यहां पर स अब आपने साउंड को सुन लिया है कि क्लास D वाले एंपली फैक पर कैसा है बेस क्वालिटी काफ्ट अच्छा मिलेगा बर ट्रेवल इसमें थोड़ा कम देखने को मिल जाता है तो वह आप लोग फ्रोपर जो म्यूजिक होते हैं वह मैं आपको सुना तो जो नोर्मल वाल अब यहां से निकलते हैं कोई जलो यह एक ट्रेंडिंग सोंग है कोपीरेटर भी आ सकता है वह आपके सामने चेकिंग होगा आपके सामने चेकिंग जाता है जाता है यह आपके सामने चेकिंग होगा बाइव अभी आपने यहां पर सुना इसका जो सांड को रेटी वो काफी अच्छा है अब मैं यहां पर आपको सेकेंड एंप्लिफायर से यूज करके दिखाने वह जो आइसी पर बेस्ट है अभी मैं आपको चेकर करके दिखाऊंगा बार्शर यहां पर देखो कि मैंने यहां पर एंप्लिफायर को चेंज किया हुआ है यहां पर रखा हुआ हमारा स्पीकर साइड पर चल रहा है अगर लाइट इंग थोड़ा होता तो ठीक है बट यहां पर देखो अब मैं आपके सामने पेरिंग फिर से करके दिखाने वाला हूं मौर पर सेरेट करते हैं और यहां से निकाल देते हैं इसका जो मोडल नमबर आएगा वह होगा हमारा बीटी जीव भीजीरो माइन देखो और इस वाले एंप्लिफायर को बनाते हो तो इस पर आप मायक भी ऑपर पाऊगे इस पर मैंने मायक को भी फिट किया है जो आपको आगे जो म्यूजिक आप लोग सुनते हो नोन कोपी राइट नहीं है यह आपको मिल रहा है बस यह वाले म्यूजिक मिलेंगे कोपी राता भी है तो म्यूट हो जाएगा यह हो सकता है कि म्यूट अगर ना आए तो समझ लेना कोपी राइट का इसू नहीं देखने को मिला है तो च हो चुका है यहांपर करते हैं साउंड को इनख्रीज यहां से आए यहां पर म्यूजिक जो है वह इंक्रीज हो चुका है ट्रेबल बेस को मिला लेते हैं उसके बाद से चेक करते हैं कि देख सकते हूं वह कुछ ऐसा है यहां से इंत्रिस देखते हैं यहां समय से 45 पर सेट कर रहा हूं कि देख सकते हैं वह कुछ इतना आता है आप साउंड को यहां पर कर रहें मूट जो अमरे ट्वेटर का है अब आप इसकी साउंड को रहें तो आपने यहां पर सुना है कि इसका जो म्यूजी को ऐसा है अब मैं आपको यहां पर कुछ अलग टैप से जो डीजे वाले म्यूजीक होते हैं मैं उससे आपको टेस्ट करके दिखाने वाला हूं आप उसकी बेस सुन ले ना ट्रांजिस्टर जो हमारा क्लास डी अम्प्लिफाय था वह तो बेस्ट काम किया है और आप इससे चेक करते हैं यह हमारा बेस्ट काम करता है यह यह नहीं आप इससे साउंड क्वालेटी सुन लो आप इससे साउंड को एंदी सुनों गाइस यह जब आप इसका पास बेस्ट जो थो है वह आप सुनना ध्यांसे गाइस तो यहाँ पर आपने जो इसका जो फुल साउंड है वह आपने सुन लिया है और आपको साथ अच्छा भी लगा होगा तो आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जो उसे कर जाना हुआ है झाल झाल